सर्दियों में तो आपने बहुत सारे लड्डू बना के खाए होंगे, energy balls और एनर्जी लड्डू। तो आज गर्मियों के लिए मैं ये लड्डू लेकर आई हूँ, जो साथ में आपके पेट भी ठंडा रखेगी और खून की कमी वगैरह है या आपको बाल झड़ने की प्रॉब्लम है या आँखों में प्रॉब्लम है तो उसे भी ये लड्डू दूर कर देगी। तो आप वीडियो में बने रहिए और बच्चों को भी आप ये लड्डू दे सकते हैं, बच्चे बड़े सभी घर में ये खा सकते हैं। क्या होता है ना कि बच्चे वगैरह को कुछ ड्राई फ्रूट्स हम लोग नहीं देते हैं, लेकिन ये लड्डू आप बच्चों को दीजिएगा तो ये सभी इसमें सभी गुण, सभी पौष्टिक एनर्जी सभी इसमें भरी हुई है। तो बिना किसी देरी में चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैं जिस कटोरी से आलमंड ली हूँ उसी कटोरी से मैं ली हूँ यहाँ पर काजू। काजू को पाँच मिनट अच्छे से रोस्ट करने के करने के बाद पाँच मिनट आप उसे रोस्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर आप डालिएगा वॉलनट और थोड़ा सा मैं यहाँ वॉलनट डाली हूँ। उसके बाद यहाँ डाली हूँ पम्पकिन सीड और सनफ्लावर सीड। जितना मैं सनफ्लावर सीड ली इसे भी मैं दो मिनट रोस्ट कर ली हूँ। उसके बाद यहाँ डाल रही हूँ मैं खरबूजे के बीज। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी अलसी, तीसी और पपी सीड मतलब पोस्ता दाना। सभी को अच्छे से पाँच मिनट आप एकदम अच्छे से इसे रोस्ट करिए, अच्छे से इसे भूंजिए, सूखा ही हमें इसे भूनना है। आप यहाँ पर मैं ना ही घी का यूज़ करूँगी, ना ही गुड़ का, ना ही चीनी का, ना ही चाशनी का। तो मैं आप किस तरीके से इसे बनाऊँगी आप वीडियो में इसके लिए बने रहिए। तो पाँच मिनट इसे अच्छे से भूनने के बाद देखिए सभी चीज़ को मैं अच्छे से भून दी हूँ। देख सकते हैं इसका कलर भी देखिए चेंज हो चुका है और इसमें ना एक सोंधी सोंधी खुशबू भी आने लगेगी। इसे ठंडा करने के बाद आप इसे मिक्सी जार में डालिए, अच्छे से इसे ठंडा कर लीजिएगा, तभी आप इसे मिक्सी जार में डालकर इसके बाद इसे हमें पूरा एकदम महीन नहीं पीसना है। आप वीडियो में बने रहिए, उसके लिए देखिए मैं किस तरीके से इसे पीसूँगी। फिर यहाँ थोड़े से मैं सूखे नारियल को इसी तरीके से मैं ड्राई रोस्ट कर ली हूँ, उसमें घी वगैरह कुछ भी नहीं डाली हूँ। उसके बाद इसे पीस लीजिए। देखिए यहाँ पर मैं देख सकते हैं कितने इसमें खड़े खड़े भी दाने हैं कहीं कहीं भी। देखिए पूरे मैं महीन एकदम पाउडर नहीं बनाई हूँ। मीठा करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ खजूर। खजूर यहाँ का खजूर जो है ना उसमें का बीज आप निकाल दीजिए। उसके बाद आप इसे मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लीजिए। देखिए इस तरीके से बिल्कुल ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी फ्रेंड्स। और ये कंबाइंड करने के लिए बहुत है, लड्डू भी बंधा जाएगा इसे अच्छे से। उसके बाद अगर आप इसे मीठा कम लगे तो थोड़ा सा आप यहाँ पर ना हनी भी डाल सकते हैं। मैं थोड़ा और इसे मीठा करने के लिए ना थोड़ा मीठा कम लगेगा, इसलिए मैं यहाँ पर हनी का यूज़ कर रही हूँ, चीनी वगैरह का यूज़ नहीं कर रही हूँ। और बिना आप घी का भी लड्डू को बांध सकते हैं। आप देखिएगा कि मैं किस तरीके से लड्डू को बांध रही हूँ। तो प्लेट मेरी जो है ना वो छोटी पड़ गई थी, तो यहाँ पर मैं इसे एक बड़े से भगोने में डालकर उसके बाद अच्छे से खजूर और हनी के साथ हमें इस पाउडर को अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद देखिए खुद ब खुद ही ये लड्डू बनाना स्टार्ट हो जाएगी। देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से लड्डू को हाथों की सहायता से अच्छे से गोल गोल शेप में इसे बांध लीजिए। इस तरीके से देखिए बहुत ही फटाफट से बन जाएगी फ्रेंड्स, और बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। जो ड्राई फ्रूट्स आप बच्चों को नहीं भी देते हैं ना, इस लड्डू में भर भर कर है और बच्चे भी इतना टेस्टी भी बना है ना कि बच्चे भी इसे मांग मांग कर खाएंगे, खुशी से खाएंगे। और बच्चों को भी इम्यूनिटी और याददाश्त की शक्ति को भी बढ़ाएगा, साथ ही पेट को भी एकदम ठंडा रखेगा। आप बच्चे को रोज़ एक इस तरीके से लड्डू बनाकर आप दे सकते हैं। मैं तो हमेशा ही इस तरीके से बनाकर आप कंटेनर में भी एक वीक तक आप इसे नॉर्मली टेम्परेचर पर बाहर ही फ्रिज में मत रखिएगा, बाहर भी इसे रख कर आप खा सकते हैं। वन वीक के लिए आप इसे बाहर ही रखिए और इस तरीके से एक एक लड्डू आप डेली सभी सभी लोग घरों में आप खा सकते हैं। तो मेरी तो ये लड्डू बनकर रेडी है और देखिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी बनी है, बिना गुड़, बिना चाशनी और बिना ही घी के। तो आपको हमारी ये लड्डू की रेसिपी, एनर्जी बॉल की रेसिपी कैसी लगी, प्रोटीन से भरपूर रेसिपी कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिए, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो शेयर कर दीजिए। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपनी सेहत का ख्याल रखिए।